15 मार्च 2023 को प्रातः छह बजकर तेरह मिनट पर राजा का प्रवेश होगा अपने गुरु के घर, अर्थात सूर्य देव मीन राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं, जो कि इनके परम मित्र माने जाते हैं। सूर्य देव का मीन राशि में प्रवेश वैसे तो सभी राशियों के लिए बड़ा अच्छा रहने वाला है, किंतु आज के इस कार्यक्रम में मैं आपको बताने जा रहा हूं उन तीन महाभाग्यशाली राशियों के बारे में जिन राशि वाले जातकों को सूर्य के इस राशि परिवर्तन से जीवन में देखने को मिलेगा बहुत बड़ा बदलाव, या फिर कहा जा सकता है पूरे एक महीने तक इन तीन राशि वाले जातकों के जीवन में देखने को मिलेगी सूर्य जैसी चमक। कौन सी है वो तीन महाभाग्यशाली राशियां? यह फलादेश बताने से पहले आपको बता दूं, यह फलादेश आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। अगर आपको पता है आपकी चंद्र राशि क्या है तो इसे राशि अनुसार सुनिएगा, अन्यथा आप अपने प्रचलित नाम के आधार पर भी इस फलादेश को सुन सकते हैं। पहली राशि जिस राशि के लिए सूर्य देव का ये राशि परिवर्तन बेहद खास रहने वाला है, वह राशि होगी मित्रों वृष राशि। जी हां, वृष राशि वाले जातकों के लिए सूर्य महाराज समग्रहों की संज्ञा में आते हैं, किंतु एक केंद्र के स्वामी होकर एकादश भाव में प्रवेश होने जा रहा है। आपके मनोरथों को पूर्ण करने की दक्षता सूर्य महाराज लेने प्राप्त करने जा रहे हैं। आपकी आय में वृद्धि के श्रेष्ठ अवसर, एक से अधिक आय के स्रोत आपके लिए सूर्य महाराज की कृपा से निर्मित होंगे। आकस्मिक लाभ की गतिविधियां आपके जीवन में देखने को मिलेगी और भौतिक सुखों में देखने को मिलेगी आपको श्रेष्ठ स्वरूप में वृद्धि। वृष राशि वाले जातकों के लिए 15 मार्च से पूरा एक महीना सूर्य देव का ये राशि परिवर्तन बेहद खास रहेगा। इस समय का सदुपयोग कर कर आप अपने वो विशेष मनोकामनाओं को, अपने कार्यों को पूर्ण कर सकते हैं जिन्हें लाख प्रयास करने के पश्चात में भी पूर्व में आप नहीं कर पाए, और इस मेहनत में सूर्य अपनी चमक जोड़ते हुए आपको श्रेष्ठ सफलता का वरदान देते हुए पाए जाएंगे। दूसरी राशि जिस राशि के लिए अद्भुत रूप से सूर्य महाराज का मिलने जा रहा है आशीर्वाद, वह राशि होगी मित्रों वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातकों के कर्मेश होकर, एक केंद्र के स्वामी होकर एक त्रिकोण भाव पंचम में प्रवेश कर रहे हैं। आपके कर्म अर्थात जो भी आप कार्य कर रहे हैं, चाहे जॉब कर रहे हैं, चाहे व्यवसाय कर रहे हैं, उस समय अचानक कोई ऐसा लाभ बनकर आए जो कि आपको एक श्रेष्ठ शिखर प्रदान करे।
आपके कर्म क्षेत्र के स्वामी आकस्मिक लाभ के स्थान पर आए हैं, किसी भी प्रकार का बड़ा लाभ आपको जरूर देखने को मिल सकता है। पेट से संबंधित कोई समस्याकृत अवस्था देखने को मिल रही थी तो वो समाप्त होंगी। सरकारी कोई विशेष कार्य आपके रुके हुए हैं, उनमें भी मिलने जा रही है आपको सफलता। जो विद्यार्थी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, उनको भी श्रेष्ठ शिखर प्रदान करने का आशीर्वाद सूर्य महाराज की कृपा से मिलने जा रहा है। अपनी बुद्धिमत्ता और चातुर्यमता के दम पर 15 मार्च से पूरे एक महीने में आप अपने वो कार्य कर बैठेंगे जिसकी शायद आप भी अनुभूति नहीं कर सकते। कोई भी ऐसी डिजायर्स जो आपकी पूर्ण नहीं हो पा रही थी, वो भी इस एक महीने में सूर्य महाराज की कृपा से होती हुई पाई जाएगी पूर्ण। बहुत सुंदर ये समय है, इस समय का सदुपयोग कर कर आप बना सकते हैं 15 मार्च से आने वाला पूरा एक महीना यादगार। और अंतिम सर्वश्रेष्ठ भाग्यशाली राशि, जिस राशि के लिए अद्भुत रूप से सूर्य महाराज का मिलने जा रहा है आशीर्वाद, वह राशि होगी मित्रों धनु राशि। जी हां, धनु राशि वाले जातकों के लिए सूर्य महाराज भाग्य स्थान के स्वामी होते हैं। एक त्रिकोण के स्वामी होकर केंद्र में आना ये अपने आप में एक राजयोग तुल्य फल देने की स्थिति निर्मित करता है। भौतिक सुखों में आपको वृद्धि कारक स्थिति देखने को मिले। कोई भूमि भवन वाहन का कार्य आपने प्रारंभ तो कर दिया, किंतु कुछ ना कुछ उसमें रुकावटें आ रही है। इन स्थितियों से आपको मुक्त करते हुए, भाग्य का साथ जोड़ते हुए आपके भौतिक सुखों में वृद्धि करेंगे। जनता में आपको यश, मान और प्रतिष्ठा दिलाएंगे। पेरेंटल प्रॉपर्टी से रिलेटेड यदि कोई परेशानी देखने को मिल रही है वो समाप्त होंगी। कर्म क्षेत्र में बड़े अच्छे लाभ धनु राशि वाले जातकों को देखने को मिलने वाले हैं। सरकारी कोई बड़े कार्य यदि आपके रुके हुए हैं वो पूर्ण होंगे। जो लोग गवर्नमेंट सेक्टर से रिलेटेड कार्य करते हैं इन्हें श्रेष्ठ सफलता के योग देखने को मिलेंगे। और व्यापार करने वाले जातकों को सूर्य जैसी चमक सूर्य नारायण की कृपा से अपने कर्म क्षेत्र में देखने को मिलेगी। और इन सब गतिविधियों में भाग्य देता हुआ पाया जाएगा आपका परिपूर्णता से साथ। तो वैसे तो सूर्य देव का ये राशि परिवर्तन सभी राशियों के लिए अच्छे फल देने वाला है, किंतु ये हैं वो तीन भाग्यशाली राशियां जिन राशि वाले जातकों के जीवन में पूरे एक महीने तक सूर्य जैसा प्रकाश विद्यमान होगा भगवान श्री सूर्य नारायण की कृपा से। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।